Good evening friends, my name is Raj and you are watching your favourite channel Raj Technical Analysis. आज का डेट है 13 जुलाई 2022। आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू करेंगे वो है शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ why discipline is required in share market. Then we will talk about Blue Star, जहाँ पे मेरे सारे सब्सक्राइबर प्रॉफिट में हैं। अगर आप लोग मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, ब्लू स्टार जब मैं लाइव आता था तब भी, भी आपको बताया था 800 इसका सबसे स्ट्रॉन्ग जोन है। 800 से 1000 ये कितनी बार हुआ है विद इन 6 मंथ आप खुद चेक कर सकते हैं। फिर बात करेंगे India Mart, oh my god it's now 52 week close पे आ चुका है। क्या करना चाहिए इंडिया मार्ट? अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, जब ये हाई प्राइस पे था तब भी मैंने आप लोगों को कह दिया था कि भाई बी अलर्ट, बहुत ये शेयर इतने स्पीड से ऊपर गया है, जो मैं आपको हमेशा डिसिप्लिन का ख्याल रखना सिखाता हूं कि कोई शेयर जो बहुत स्पीड से ऊपर जाता है उस पर बच के रहना, चाहे वो कोई भी शेयर हो, कितना भी फंडामेंटली स्ट्रांग हो, आप ज़रूर फंस सकते हैं। अगर आपने पहले लिया है तो प्रॉफिट बुकिंग करना भी मत भूलिए, क्योंकि जैसे सही टाइम पे बाइंग करना इंपॉर्टेंट है, उसी तरह सही टाइम पे सेल करना भी इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो पूरा देखिए, पूरा वीडियो देखेंगे तो आपको कहीं ना कहीं टिप्स मिलेगा जो आपको शेयर एनालिसिस करने में काफ़ी मदद करेगा। साथ में आप कोई भी कंपनी के ऊपर वीडियो बनवाना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स पे बताइए ताकि मैं उस पर जल्द से जल्द रिसर्च करके वीडियो बना सकूं। बट वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको भी रेगुलर अपडेट मिलता रहे। मेरे चैनल की यूएसपी ये है कि मैं आपको डेट के साथ वीडियो बनाता हूँ और आपको सही सपोर्ट और रेजिस्टेंस बताने की कोशिश करता हूँ। मेरे चैनल की दूसरी बड़ी यूएसपी ये है कि मैं यहाँ पे हर महीने आप लोगों के लिए मंथली प्रीव्यू भी अपडेटेड कराता हूँ। साथ में आप मेरी प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, यहाँ पे भी मैंने आप लोगों के लिए कैटेगरी वाइज क्लासिफिकेशन किया हुआ है। अब बात करेंगे आज हम लोग जिन शेयर्स के ऊपर मंथली प्रीव्यू कर रहे हैं, बट उससे पहले आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए, जहां पिछले महीने इन्हीं तीनों शेयर्स का मैंने मंथली प्रीव्यू किया था। बात करेंगे एससीआई के बारे में, shipping corporation of India company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। एससीआई का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 2 जून 2022 को, जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 121.10, सपोर्ट 1 वाज 100, सपोर्ट 2 120, सपोर्ट 3 140, रेजिस्टेंस 1 140, रेजिस्टेंस 2 160 एंड रेजिस्टेंस 3 180 पे। एससीआई आज की डेट पे 13 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 102.45 है। सपोर्ट 180, सपोर्ट 290, सपोर्ट 300, रेजिस्टेंस 100, तो बहुत मेक एंड ब्रेक लेवल है। अभी एससीआई के लिए 100 के ऊपर अभी ये टिकेगा या नहीं टिकेगा, ये वीक बहुत क्रूशियल है इसके लिए। 110 रेजिस्टेंस 2 और 120 है इसका रेजिस्टेंस 3। हाईएस्ट अगर आप इसका देख रहे हैं 122.65 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 85.60। अब जो लोग शॉर्ट टाइम ट्रेडर है 100 के प्राइस पे इसको उठा सकते हैं, बट याद रखना जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ 100 रुपीज़ के शेयर है अगर कोई भी, तो आपको कितना शेयर्स लेना है ये मैंने आप लोगों को हमेशा से बताया हुआ है। अब बात करेंगे blue star. Blue star company क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। ब्लू स्टार का अगर आपने पिछला महीने का वीडियो देखा रहता, वहां पे आपने इसका हाईएस्ट देखा रहता तो ये 1200 था, जो कि मैंने आपको रेजिस्टेंस जोन दिया था।
ब्लू स्टार का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 2 जुलाई, जो जून 2022 को जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 1006.85, सपोर्ट 1 वाज 800, सपोर्ट 2 900, सपोर्ट 3 1000, रेजिस्टेंस 1 is also was also 1000, resistance 2 1100 and resistance 3 1200 था। ब्लू स्टार आज के रेट पे 13 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 943.35 है, सेम सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस है, 800 पे पहला सपोर्ट, 900 पे दूसरा सपोर्ट, 1000 पे तीसरा support, but resistance 1 is also 1000, resistance 2 1100 and resistance 3 1200। Highest अगर आप इसका देख रहे हैं 1012.75 है, पिछले महीने ही आपको कहा था 1000 अभी इसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 859.05, 800 के जोन पे वो फिर से आया था ब्लू स्टार। अगर आप मेरे वीडियो रेगुलरली देख रहे हैं, मैंने 800 पे आपको ये शेयर का सजेशन दिया था, 800 से 1000, 800 से 1000, 800 से ऑलमोस्ट 1200 टच कर कर वापस 800 के लेवल पे आपने देखा इसको आया है। तो जो मैं आपको हमेशा सिखाता हूँ कि भाई 80% शेयर जो है अपने सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जोन पे चलते हैं, आप अगर ये चीज़ पकड़ लेंगे तो डेफिनेटली लिख के ले लो, 10 में से 8 ट्रेड आपके पॉजिटिव हो सकते हैं। बट अगर आप लालच में ट्रेड करेंगे रेजिस्टेंस जोन पे कोई भी शेयर हो, आप अगर उसे बाई करेंगे, आप सोचो जिसने ब्लू स्टार 1200 के लेवल पे बाई किया, लोगों ने वीडियोस बनाए थे 1500 का टारगेट, 1800 का टारगेट, आपके पैसे डबल। आप देखिए आज उसका वैल्यू कहाँ पे है। मैंने कहा था कंपनी वाइज ये स्ट्रांग है, बट हर शेयर जो है सपोर्ट रेजिस्टेंस पे चलता है, ये आपको हमेशा ध्यान रखना है। आप कभी भी शेयर बाई कीजिए, कोई भी शेयर बाई कीजिए, हमेशा ध्यान रखना क्या वो सपोर्ट जोन पे है या नहीं है। अब बात करेंगे इंडिया मार्ट के बारे में। इंडिया मार्ट कंपनी क्या करती है, कौन सी कैटेगरी में आती है, ये सारा इन्फॉर्मेशन जानने के लिए आप ये ऊपर दिए हुए लिंक पे जरूर देखिए। इंडिया मार्ट का मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था 2 जून 2022 को जब इसकी क्लोजिंग हुई थी 4587.40, सपोर्ट 1 वाज 4000, support 2 4500, support 3 5000, resistance 1 5000, resistance 2 5500 और रेजिस्टेंस 3 था 6000 का। इंडिया मार्ट आज के डेट पे 13 जुलाई 2022 इसकी जो क्लोजिंग है 3911.10, सपोर्ट 1 के भी नीचे आ चुका है, जो मैंने पिछले महीने आपको 4000 का सपोर्ट दिया था। 3000 पे पहला सपोर्ट, 3500 पे दूसरा सपोर्ट, 4000 पे तीसरा सपोर्ट, 4000 पे रेजिस्टेंस 1, 4000 अभी इसके लिए मेक और ब्रेक लेवल होने वाला है। 4500 रेजिस्टेंस 2, 4000 सॉरी 5000 है रेजिस्टेंस 3। हाईएस्ट अगर आप इसका देखेंगे 4650 है और इसका इस महीने का जो लोएस्ट है 3676 जो कि है 52 वीक लोज। इंडिया मार्ट अगर आपने पिछला वीडियो देखा रहता, मैंने आपको कहा था कि 5000 के ऊपर नहीं जाएगा तो अभी बाई मत करना, करेक्शन हो सकता है और करेक्शन हुआ भी। बट मैं आपको हमेशा बोलता हूं जो शेयर बहुत स्पीड से बढ़ा है, जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बताया, बहुत सारे वीडियोस में आप लोगों को बताया, क्योंकि नए जो सब्सक्राइबर्स हैं, नए जो आते हैं शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करने, वो लोग हमेशा इसी, इसी में फंसते हैं कि भाई ये शेयर बहुत स्पीड से बढ़ रहा है, इसे पकड़ लेते हैं, हमारा बहुत अच्छा खासा फ़ायदा होगा। बट वो लोगों बहुत नए रहते हैं तो उनको रेजिस्टेंस जोन के बारे में पता नहीं होता है। तो ऑलवेज याद रखना कि कोई शेयर अगर रेजिस्टेंस जोन पे है, 52 वीक हाइज पे है, ये सबसे हमेशा दूर रहिए, आपका लॉस होने का चांसेस बहुत ज़्यादा है ऐसे शेयर्स में। और अगर फिर भी आप करना चाहते हैं तो आपको ज़रूर यूज़ करना होगा अपना स्टॉप लॉस। जो मैं आपको अपने पर्सनली जब मैं बोलता हूँ कि मैं कोई भी शेयर लेता हूँ, मैं स्टॉप लॉस बहुत कम यूज़ करता हूँ। इन शॉर्ट मैं वही शेयर लेता हूँ जो सपोर्ट वन पे आपको मिल रहा है, इवन सपोर्ट थ्री में भी नहीं, सपोर्ट वन पे। इसके लिए मैंने आपको, अगर आप देखेंगे एट हंड्रेड का लेवल पे ब्लू स्टार जब बताया था, बाई करने को कहा था, आपको याद होगा एम एन एम सात सौ पचास का लेवल पे बाई करने के लिए कहा था, जहां पे मैंने आपको स्टॉप लॉस नहीं कहा था कि भाई आप ये लीजिए तो सात सौ का स्टॉप लॉस रखिए, या अगर ब्लू स्टार की बात करूं आठ सौ पे रख रहे तो सात सौ का स्टॉप लॉस रखिए, सेवन फिफ्टी का स्टॉप लॉस रखिए। मैं हमेशा आप लोगों को एक चीज़ सिखाता हूँ कि सपोर्ट जोन पे शेयर बाई कीजिए जहाँ पे आपको स्टॉप लॉस की यूज़ नहीं है। डिलीवरी पे सेल बाई कीजिए अगर आप लोग नए हैं, एक साल दो साल तीन साल है, पर डे आप दिन का दो हज़ार दिन का पाँच हज़ार देख के जो लोग वीडियोज़ में आते हैं मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं वो कभी कमा नहीं पाते, अपने पैसे गंवाते हैं। ये बहुत बड़ा फैक्ट है। तो ऑलवेज यूज़ द डिसिप्लिन जो मैंने आपको सिखाया, आप मेरी प्लेलिस्ट में भी जाके चेक कर सकते हैं। डिसिप्लिन पे मैंने बारह से तेरह वीडियोस बनाए हुए हैं, वो सारे वीडियोस देखिए, उन्हें सुनिए, उन्हें इम्प्लीमेंट कीजिए और फिर खुद देखेंगे कि आप में कितना इम्प्रूवमेंट हो रहा है। तो उम्मीद करता हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे। Thank you so much.